चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब के बटन को दबा दें, मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। बेल के बटन को दबा दें जिससे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए आपको। इसे साफ धो लिया है दो तीन बार पानी से। दो बड़े चम्मच फ्रेश दही को हमने छन्नी पर पंद्रह मिनट रख दिया ताकि जिस डाला, ये रेडीमेड बाज़ार का ही है। और वही दो बड़े चम्मच हम जो टांगा हुआ दही था हंकड़, उसी को यूज़ करा है। जो हमने पानी छन्नी पे रखा था वही दही था ये। अब हमने इसमें वन फोर्थ टी स्पून सॉल्ट, एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच ही गरम मसाला पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। इन तीनों चीज़ों को डाल दिया। अब हमने इसमें one fourth teaspoon ginger garlic paste डाला है, एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, और इसको अच्छी तरह से मिला दिया ताकि सारी बोटियों पे लग जाए। बोनलेस बोटी हो तो ज़्यादा है अच्छा है। मेरे पास बोनलेस पूरी नहीं थी तो मैंने हड्डियों वाली भी यूज़ करी है। इस पे आधा लेमन का जूस डाल दें, अच्छी तरह से इसे भी मिला दें और इसे छः घंटे मैरिनेशन के लिए रख दें। इसमें एक टीस्पून आप देसी घी डाल दें, उससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। और तंदूरी बना रहे हैं तो इसके लिए हम इसमें एक पैन में वन टीस्पून ऑयल डालकर दो बड़े चम्मच बेसन डालकर उसको हल्की आंच पर बिल्कुल भूना ताकि बेसन की कचान निकल जाए, बेसन में सोंधापन आ जाए। बहुत हल्की आंच पर भूनना है इसको ताकि ये जले ना और बहुत सुनहरा भी ना हो, बस माइल्ड सी खुशबू वाला सुनहरा सुनहरा बेसन हो, ऐसा हमें बेसन चाहिए। इसको लगातार चलाते रहें, नहीं तो नीचे से ये बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा एक तरफ से। जब ये भुन जाएगा तो इसमें से अच्छी सी स्मेल आने लगेगी, भुने भुने बेसन की सौंधी। इससे हमें इसमें हमें दो से पाँच मिनट लग सकते हैं। अच्छी तरह से इसे भून लें। इसे भूनने के बाद इसको हमने उसी चिकन के बैटर में मिला दिया है, जो चिकन का मिक्सचर रखा हुआ था। हमने हाफ टी स्पून कसूरी मेथी हाथ पर लेकर उसको रगड़ी, इससे इसमें बड़ी अच्छी खुशबू आती है उसी टाइम, और इसको भी हमने चिकन में मिला दिया।
बेसन और कसूरी मेथी की वजह से इसमें रेस्टोरेंट जैसा मज़ा आएगा, जैसे रेस्टोरेंट से ही आएगा। इसको अच्छी तरह से चिकन के पीसेस पे लगा दीजिए ताकि ये सारे पीसेस पे लग जाए। हाई हीट पर गरम कर लिया, फिर उसको हल्की कर दी आँच को और फिर उसमें हमने चिकन के पीसेस डाल दिए। इसको लो हीट पर सेकना ताकि अंदर तक सिक जाए और गल भी जाए चिकन। एक तरफ से सिक जाने के बाद दूसरी तरफ पलटा, दूसरी तरफ से सिक जाए। मैरिनेट करके रखा है तो जल्दी सिक भी जाएगा। अगर आपके पास वक्त ना हो तो आप डायरेक्ट भी मसाला लगाकर तल सकते हैं, उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा तलने में। दोनों तरफ से सिक जाने के बाद इन पीसेस को निकाल लीजिए। ये हमारे तले हुए पीस हैं बहुत आसानी से, जो सिंपल तल लिए। सब।